हाई फ्रेंज अगर आप हमारे वीडियो को सबसे पहले देखना चाहते हैं तो अभी हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और बल आइकन दबाएं यह वीडियो एक कालपनिक खबर पर आधारित है इसका मकसद केवल हासिव यंग्य स्वस्थ मनुरंजन और राजनीते कटाक्ष करना है किसी की मान्हानी करना नहीं मालिया को लंडन ले जाने वाला पाइलिट होगा गिरिफ्तार हरकत में आई सरकार केंदर सरकार विजय मालिया को भगाने के लिए जिम्मिदार लोगों को बिलकुल भी बक्षने के मोड में नहीं है सरकार सबसे पहले उस पाइलिट को गिरिफ्तार करने वाली है जो मालिया को लंडन लेकर गया था उसके खिलाफ लुकाउट नोटिस जारी कर दिया है कि जो वहाँ भी नजर आए तुरन गिरिफ्तार कर लिया जाए इस पाइलिट का नाम बैजनाज जैशंकर पांडे यानि की बीजेपी बताया जा रहा है जो दो मार्च को जेट एरवेस की फ्लाइट 9W122 में मालिया को लंडन लेकर भाग गया था CBI को शक है कि मालिया को भगाने की पदले में इसने बहुत मोटा माल मारा और उसी माल से दिल्ली में अपना आलिशान ओफिस बना लिया वित्मंत्रे अरण जेट ली ने मीडिया को सरकार के मजबूत इरादों की जानकारी देते हुए कहा कि हम मालिया की मदद करने वाले एक भी बंदे को छोड़ेंगे नहीं चाहे वो पाताल में ही जाकर क्यों ना छुप जाए उस फ्लाइट की एर होस्टेज भी पकड़ी जाएगी और जिस टाक्सी में बैट कर मालिया एरपोर्ट पहुचा था उसका ड्राइवर भी पकड़ा जाएगा उन्होंने मुट्टी लहरा आते हुए कहा मतलब हम किसी को भी नहीं छोड़ने वाले जेटली जी ये कही रहे थे कि तभी उनके मुबाइल पर किसी सिड नाम के बंदे का फोन आ गया वो एक्स्क्यूज में कहकर उट गए और कोने में जाकर बात करने लगे और पत्रकार लोग हसते हुए चाइनाश्टे में बिजी हो गए